Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे indusind bank के बारे में, जो कि इंडिया के दिग्गज एनालिसिस की ओर से indusind bank के ऊपर काफ़ी बड़ी खबर है निकल के आ रही है। और फ्रेंड्स देखा जाए तो indusind bank ही एक ऐसा बैंक है जो अपने ऑल टाइम हाई से अभी भी 50% डाउन साइड ट्रेड कर रहा है। अगर आप दूसरी बैंकों की बात करें, H D F C bank, Axis bank, I C I C I bank, तो वो सभी बैंक ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रही है। लेकिन indusind bank ही एक ऐसी बैंक है जो अभी भी 50% डाउन साइड ट्रेड करता हुआ indusind bank नजर आ रहा है, जो कि दो हज़ार रुपये के आसपास का ऑल टाइम हाई है indusind bank का। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि यहाँ पे एक बढ़िया अप मूव आपको आगे आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। लेकिन पोजीशन बनाने का कौन सा सही लेवल रह सकता है और किस तरह की मोमेंटम आ सकती है, उसके ऊपर डिटेल में एनालिसिस करते हैं चार्ट्स के ऊपर, और साथ में कुछ फंडामेंटल डिटेल्स भी काफ़ी बढ़िया नज़र आ रही है, उसके बारे में भी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें, और चैनल पर नया है तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स जो खबर निकल के आई है वो आप लोगों के सामने है। हम मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और दिग्गज ब्रोकरेज और एनालिसिस का ऐसा मानना है कि indusind bank current market price से भी 38% अपसाइड के टारगेट दिखा सकता है। तो इस खबर को हम थोड़ा विस्तार से देखें तो मैं पेज को थोड़ा स्क्रॉल करता हूं, और जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एम के ग्लोबल, जो कि आपने नाम सुना ही होगा, दिग्गज ब्रोकरेजों में से एक, और उसकी ओर से तकरीबन तेरह सौ पचहत्तर रुपये का टारगेट निकल के आ रहा है indusind bank के ऊपर, और उसके पीछे उसने काफ़ी स्ट्रॉन्ग रीजंस भी शेयर किए हुए हैं। और देखा जाए तो indusind bank का जिस तरह से फोकस बना है रिटेल इन्वेस्टर्स के लोन्स के ऊपर और एमएसएमई लोन्स के ऊपर, तो इससे कहीं ना कहीं ब्रोकरेज और एनालिसिस का विश्वास बढ़ता हुआ भी नज़र आ रहा है। और फ्रेंड्स देखा जाए तो वैल्यूएशन भी अभी भी काफ़ी सस्ता नज़र आ रहा है indusind bank का अदर बैंक्स के मुकाबले। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि indusind bank में एक बढ़िया लेवल पे पोजीशन बना के शॉर्ट टाइम फ्रेम पे एक बढ़िया टारगेट भी निकाल सकते हैं। तो कौन से लेवल पे पोजीशन बनानी चाहिए और क्या टारगेट निकल के आ सकते हैं उसके ऊपर डिटेल में एनालिसिस करेंगे चार्ट्स के ऊपर। और उससे पहले अगर मैं बात करूँ फंडामेंटल डिटेल्स की, तो जैसा कि आप देख सकते हैं indusind bank की अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो तकरीबन सत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैप यानी लार्ज कैप कंपनी है। और अगर हम बिजनेस की बात करें तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं रेवेन्यू में हमें क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे कंटिन्यूसली बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। रेवेन्यू बढ़ेगा तो डेफिनेटली इनकम भी बढ़ेगी फ्रेंड्स। और अगर मैं बात करूँ प्रॉफिट की तो आप देख सकते हैं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे हमें नेट प्रॉफिट में भी कंटिन्यूसली बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, यानी indusind bank का जो ग्रोथ है वो कंटिन्यू एक अच्छा ग्रोथ यहाँ पे अभी फ़िलहाल नज़र आ रहा है। और अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो तकरीबन 16.55% का होल्डिंग है प्रमोटर्स के पास, जो कि प्रमोटर ने रिसेंटली यहाँ पे होल्डिंग बढ़ाई है। एफआई की बात करें तो एफआई ने यहाँ पे होल्डिंग कम की है, जितनी होल्डिंग एफआई ने कम की है उतनी होल्डिंग यहाँ पे प्रमोटर ने बढ़ाई है। डीआई की बात करें तो डीआई ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, दो परसेंट के आसपास की होल्डिंग डीआई ने बढ़ाई है। तो यानी फ्रेंड्स कह सकते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग एंड मजबूत नज़र आ रही है। और ये अगर मैं बात करूँ आज के कारोबार के सिचुएशन की, तो एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आप देख सकते हैं अभी भी तकरीबन छः रुपये की बढ़ोतरी के साथ indusind bank ट्रेड कर रहा है। प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी नौ सौ निन्यानवे रुपये पचपन पैसे पे और आज हमें जो ओपनिंग देखने को मिली वो एक हज़ार चार रुपये पे ओपनिंग नजर आई। अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग देखने को मिला, हाई बनाया एक हज़ार आठ रुपये का और लो देखने को मिला नौ सौ छन्नू रुपये का। और अभी तक के डबल परसेंटेज की बात करें तो जो अभी तक क्वांटिटी ट्रेड हुई है वो तकरीबन ग्यारह लाख सत्तावन हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई, जिसमें से डबल क्वांटिटी की बात करें तो तकरीबन चार लाख पैंतालीस हज़ार क्वांटिटी डबल क्वांटिटी नज़र आ रही है। डबल परसेंटेज निकल के आ रहे हैं वो थर्टी एट परसेंट के आसपास के डबल परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं। तो अभी तक के कारोबार के सिचुएशन तो काफ़ी शानदार नज़र आ रहे हैं। आफ्टर क्लोजिंग मार्केट थोड़ा बहुत चेंजेस भी देखने को मिल सकता है। अब चार्ट्स के ऊपर एनालिसिस करते हैं कि किस तरह के आगे टारगेट निकल के आ सकते हैं।
तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं indusind bank का चार्ट मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं। 960 का अपने आप में काफ़ी बढ़िया सपोर्ट लेवल है और दो बार इसी लेवल के आसपास से हमें रिकवरी देखने को मिल चुकी है, जो कि पहले यही सपोर्ट लेवल है जो रेजिस्टेंस के राह में देखने को मिल रहा था, जो कि इस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर निकला और फिर यहाँ पे यही रेजिस्टेंस लेवल है जो सपोर्ट की तरह नजर आ रहा है। और ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस लेवल की बात करूँ तो 1050 का यहाँ पे अपना आप में एक बढ़िया रेजिस्टेंस लेवल है। 1050 के ऊपर निकला तो फिर यहाँ पे पहला टारगेट 1125 का और उसके ऊपर 1300 और 1400 तक के तो टारगेट आने वाली है फ्रेंड्स। लेकिन आप चाहे तो 960 के एसएल के साथ अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं और अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो अभी भी फ्रेंड्स पोजीशन बना ही सकते हैं। 1000 के आसपास आप चाहे तो पोजीशन बना सकते हैं। 960 का एसएल रहेगा यानी 40 पॉइंट का एसएल और ऊपर की तरफ तकरीबन 1300 और 1400 तक के भी टारगेट आपको डेफिनेटली indusind bank दिखा सकता है। और उसके नीचे अगर इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया तो आठ आठ सौ अट्ठासी रुपये का भी एक अपने आप में काफ़ी बढ़िया सपोर्ट लेवल है, जो कि मुझे नहीं लगता है कि यहाँ तक हमें कोई गिरावट देखने को मिले। हो सकता है अगर बाजार में कोई बड़ी गिरावट हुई तो फिर यहाँ पे सपोर्ट लेवल भी ब्रेक होता हुआ नजर आ सकता है। अदरवाइज आप चाहे तो प्रॉपर एसएल के साथ अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं indusind bank में। तो फ्रेंड्स आप इन लेवल को वॉच आउट कर अपना स्टडी कंडक्ट कर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल बनाए तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.